आज पता चल जाएगा कि किसे देश ने अपने अगली सरकार चलाने के लिए चुना है और किसके सितारे गर्दिश में हैं। क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सत्ता में वापसी होगी, जैसा कि सभी एग्जिट पोल ने इशारा किया है, या फिर विपक्ष के दावे सही साबित होंगे? देश की सत्रहवीं लोकसभा के लिए चुनावों में मतगणना के बाद इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। जबकि उन्नीस मई को लोकसभा चुनाव के आखिरी चरण की वोटिंग के बाद जारी एग्जिट पोल्स में मोदी सरकार की दोबारा सत्ता में वापसी के संकेत मिल रहे हैं। आपको बता दें कि तीन सौ पचास सीटों के साथ मोदी की वापसी दिखा रहा है, जबकि बात यह है कि इनमें अकेले बीजेपी को तीन सौ सीटें मिलने की बात कही जा रही है। इस बार के पोल कितने सही साबित होंगे ये तो आज रिजल्ट आने के बाद ही पता चल जाएगा, लेकिन सारे पोल एक बात साफ साफ कह रहे हैं कि फिर से एक बार मोदी सरकार आएगी। अगर आज ये अनुमान सच्चाई में बदलती है तो साफ ही देश की जनता ने चुनाव प्रचार के दौरान प्रधानमंत्री मोदी की ओर से किए गए वादों पर एतबार किया है। बीजेपी ने अपने मैनिफेस्टो Sankalpa Patra यानी चुनावी वादों की पोटली के जरिए किसानों, व्यापारियों, मध्यम वर्ग को साधने की कोशिश की। वहीं राम मंदिर, कश्मीर में धारा तीन सौ सत्तर, पैंतीस ए के संकल्प के जरिए धर्म और राष्ट्रवाद के मुद्दे पर आगे बढ़ने के संकेत दिए हैं। अब हम आपको बताते हैं नरेंद्र मोदी के ग्यारह उन वादों के बारे में जो कि उन्होंने चुनावी प्रचार के दौरान घोषणा पत्र में जारी किए थे, जिसकी वजह से वो दोबारा से प्रधानमंत्री बन सकते हैं। तो चलिए बताते हैं कि कौन-कौन से हैं वो वादे। पहला, छोटे किसानों के लिए पेंशन। देश के सभी किसानों को किसान सम्मान निधि का लाभ दिया जाएगा। छोटे और सीमांत किसानों के लिए भी पेंशन की सुविधा शुरू की जाएगी। ब्याज मुक्त किसान क्रेडिट कार्ड की सुविधा। किसान क्रेडिट कार्ड पर मिलने वाला एक लाख रुपए तक का पाँच साल तक ब्याज रहित लोन किसानों को छह हजार रुपये का लाभ मिलेगा। सभी छोटे और सीमांत किसानों को साठ लाख के बाद पेंशन की सुविधा। दो हज़ार बाईस तक किसानों की आय दोगुनी करने का संकल्प। दूसरा, छोटे दुकानदारों के लिए पेंशन। साठ लाख से ज़्यादा उम्र वाले छोटे दुकानदारों और व्यापारियों के लिए पेंशन योजना। किसान कार्ड की तर्ज पर व्यापारी कार्ड लॉन्च करने का वादा। व्यापारियों और सरकार के बीच बेहतर तालमेल के लिए राष्ट्रीय व्यापार आयोग का गठन। देश के छोटे दुकानदारों को साठ साल के बाद पेंशन की सुविधा। गांव, गरीब और किसानों पर सरकार का खास फोकस।
तीसरा, हर परिवार को घर देने का वादा। सभी परिवार के लिए पक्का मकान, अधिक से अधिक ग्रामीण परिवारों को एल पी जी गैस सिलेंडर। प्रधानमंत्री मोदी का नारा दो हज़ार सैंतालीस का भारत बनाने के लिए हमें आज से ही काम करना होगा। चौथा, आयुष्मान भारत। आयुष्मान भारत योजना के तहत डेढ़ लाख हेल्थ और वेलनेस सेंटर खोले जाएंगे। पीएम ने कहा कि आज के युवा ही देश का भविष्य तय करेंगे। आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए हम आज एक बेहतर देश बनाने के सपनों को लेकर चल रहे हैं। पांचवा, शिक्षा के क्षेत्र का बदलाव। मैनेजमेंट, इंजीनियरिंग और लॉ कॉलेज में सीटों की संख्या में बढ़ोतरी। राष्ट्रीय शिक्षक प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना। इन संस्थानों में चार साल का विशेष कोर्स। स्कूलों के शिक्षकों में गुणवत्ता के मानक तय होगा। दो हज़ार चौबीस तक केंद्रीय विद्यालय और नवोदय विद्यालय जैसे दो सौ और स्कूल खुलेंगे। केंद्रीय शिक्षण संस्थानों में कम से कम पचास फीसदी तक सीट का बढ़ाया जाएगा। छठा, मंदिर का संकल्प। बीजेपी ने राम मंदिर पर अपने रुख को दोहराया। सरकार की ओर से मंदिर के जल्द निर्माण के लिए संविधान के दायरे में सभी संभावनाओं को तलाशा जाएगा। सौहार्दपूर्ण वातावरण में जल्द से जल्द मंदिर का निर्माण का प्रयास होगा। फिलहाल मामला अभी सुप्रीम कोर्ट में है। सातवां, राष्ट्र सुरक्षा पर वादा। राष्ट्रवाद को लेकर प्रतिबद्धता। दहशतगर्दों के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति। जब तक दहशतगर्द खत्म नहीं हो जाते ये जीरो टॉलरेंस रहेगा। यूनिफॉर्म सिविल कोड भी लागू होगा। आठवां, जम्मू कश्मीर में धारा पैंतीस ए तीन सौ सत्तर पर वादा। जम्मू कश्मीर से धारा पैंतीस ए हटाने की कोशिश। धारा पैंतीस ए को जम्मू कश्मीर के गैर अस्थायी निवासियों और महिलाओं के लिए भेदभावपूर्ण। धारा तीन सौ सत्तर पर भी दृष्टिकोण को दोहराया गया। नौवां, समान नागरिक संहिता। समान नागरिक संहिता को लागू किया जाएगा। इसे लैंगिक समानता से जोड़ा जाएगा। ट्रांसजेंडर को समाज की मुख्य धारा में लाने और सशक्तिकरण का वादा। पार्टी सर्वश्रेष्ठ परंपराओं से प्रेरित समान नागरिक संहिता बनाने के लिए कटिबद्ध। दसवां, तीन तलाक पर रोक। तीन तलाक के विरुद्ध कानून बनाकर मुस्लिम महिलाओं को न्याय दिलाने का प्रयास किया जाएगा। मोदी सरकार तीन तलाक के मसले को लेकर पिछले दिनों भी बहुत सक्रिय दिखी। संसद और विधानसभाओं में महिलाओं को तैंतीस फीसदी आरक्षण देने की बात। ग्यारहवां, एक साथ चुनाव का संकल्प। देश में एक साथ चुनाव कराने पर विचार। इस पर पार्टियों के साथ बातचीत करने की कोशिश जारी रखेगी। आपको बता दें कि बीजेपी के घोषणा पत्र यानी कि Sankalpa Patra में दो सौ बाईस के लिए बीजेपी ने अपने पचहत्तर संकल्पों को भी शामिल किया है। घोषणा पत्र में मोदी सरकार की पिछले पाँच साल की उपलब्धियों के आधार पर दो हज़ार बाईस के लिए पचहत्तर टारगेट तय किए गए हैं।
The daily news room से विनीत राय की रिपोर्ट।